नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सिपाही भर्ती परीक्षा प्रणाली में बदलाव करेगी झारखंड सरकार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को ऐलान किया है कि राज्य में सिपाही भर्ती में पहले शारीरिक और बाद में लिखित परीक्षा होगी। इसके लिए सरकार नियमावली में बदलाव कर रही है। उन्होंने कहा कि पूर्व की सरकारों ने पुलिस की छोटी सी नौकरी के लिए लिखित परीक्षा अनिवार्य कर दी थी, लेकिन अब सरकार ने नियम बदल दिया है, जिसमें नौकरी करने की शारीरिक क्षमता होगी, उसकी क्षमता, दक्षता देखकर पुलिस की नौकरी दी जाएगी। ये बातें सीएम ने चाईबासा के टोटो स्थित सेरेगसिया में आयोजित आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के दौरान कही। बता दें, इस अवसर पर एक करोड़ से अधिक राशि की परिसंपत्तियों का वितरण एवं सात करोड़ से अधिक राशि की योजनाओं का शिलान्यास और एक करोड़ से अधिक राशि की योजनाओं का उद्घाटन हुआ। चक्रवाती तूफान जवाद के प्रभाव से शनिवार और रविवार को झारखंड के दक्षिणी, उत्तर पूर्वी मध्य भाग और इसके समीप के इलाके में हल्के दर्ज की बारिश के आसार हैं। इस दौरान कुछ स्थान पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से सतही स्तर पर हवा का बहाव संभव है। बता दें, चक्रवात के असर से शुक्रवार को झारखंड के दक्षिणी भाग में दोपहर के बाद आसमान में हल्के बादल छाने लगे थे। मौसम केंद्र से मिली जानकारी के मुताबिक देर रात तक बादल और घने हो जाएंगे। बता दें, पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी में बना लो प्रेशर सिस्टम शुक्रवार को डीप डिप्रेशन में बदलने के बाद चक्रवात का रूप ले लिया है। इसके उत्तर पश्चिम की ओर बहने और शनिवार को सुबह में उत्तर आंध्र प्रदेश, दक्षिण उड़ीसा तट से बंगाल की खाड़ी तक पहुंचने की संभावना है। 21 दिसंबर को बंद रहेंगे राज्य के petrol pump. Jharkhand petroleum dealers ने एक दिवसीय हड़ताल की घोषणा की है। इसके तहत 21 दिसंबर को राज्य के सभी पेट्रोल पंप बंद रहेंगे। बता दें, झारखंड पेट्रोलियम डीलर्स ने अपनी मांगों को पूरा करने के लिए सरकार को 10 दिनों का अल्टीमेटम दिया है। उनकी मांगों में वैट को 22 फीसदी से घटाकर 17 फीसदी करने और 40 करोड़ सरकारी बकाये का भुगतान 10 दिन के भीतर करने की मांग की है। उनका कहना है कि इससे पहले 13 से 20 तक जन जागरण अभियान भी चलाएंगे। 28 से 30 जनवरी तक होगी सातवीं से दसवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा। झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं से दसवीं सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा 28 जनवरी से 30 जनवरी 2022 तक होगी। बता दें, मुख्य परीक्षाएं रांची के 14 परीक्षा केंद्रों पर दो पालियों में होगी। इसकी तैयारी के लिए जेपीएससी के सचिव ने रांची के उपायुक्त को निर्देश दे दिया है। बता दें, सातवीं से दसवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा में बयालीस सौ तिरानवे अभ्यर्थी शामिल होंगे। वर्तमान में मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन लिया जा रहा है। 15 दिसंबर आवेदन करने की अंतिम तिथि निर्धारित है।
झारखंड में 15 से शुरू होगी धान की खरीद। झारखंड में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीद की प्रक्रिया 15 दिसंबर से शुरू होगी। एमएसपी पर धान बेचने वाले किसानों को 50 प्रतिशत राशि का भुगतान तत्काल कर दिया जाएगा, जबकि शेष राशि का भुगतान तीन माह के भीतर किया जाएगा। खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने शुक्रवार को पत्रकारों से बातचीत में किसानों से धान अधिप्राप्ति को लेकर राज्य सरकार की नीति को स्पष्ट किया। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि एक किसान से अधिकतम 200 क्विंटल धान की खरीद ही की जाएगी। बता दें, रामेश्वर उरांव ने बताया कि धान क्रय के लिए राज्य सरकार राशि का इंतजाम कर रही है। एसबीआई और बैंक ऑफ इंडिया से लोन लिया जाएगा। लाल राशन कार्डधारियों ने उठाया गलत फायदा, मंत्री। खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने स्वीकार किया है कि पिछले वर्ष न्यूनतम समर्थन मूल्य का लाभ प्राप्त करने के लिए कुछ गलत लोग भी किसान के नाम पर घुस आए थे। छानबीन में यह बात सामने आई है। उन्होंने कहा कि पैंसठ हजार वैसे लोगों ने धान की बिक्री की जिनके पास लाल राशन कार्ड था, अर्थात वे गरीबी रेखा से नीचे जीवन बसर कर रहे थे। इसका मतलब यह हुआ कि या तो उनका राशन कार्ड गलत था या फिर किसान होने का सर्टिफिकेट गलत बना हुआ था, क्योंकि गरीबी रेखा से नीचे जीवन बसर करने वाले धान क्रय केंद्र में आकर धान नहीं बेचते हैं। वे अपने उपज से वर्ष भर की जरूरतों को पूरा करते हैं। यह बात भी सामने आई है कि कई किसानों ने 400 से लेकर 1000 क्विंटल तक धान बेचा, जबकि सच्चाई यह है कि झारखंड में कोई ऐसा किसान नहीं जो 1000 क्विंटल धान एक वर्ष में बेच सके। गड़बड़ियों की जांच हो रही है और चिन्हित कर दोषियों की पहचान होगी। नेम प्लेट लगाने का मामला, दूसरे राज्यों की मंगाए नियमावली। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में राज्य के विधायक, सांसद और दूसरे जनप्रतिनिधि अपने निजी वाहनों में नेम प्लेट और बोर्ड के मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान परिवहन सचिव की ओर से दाखिल उस शपथ पत्र को वापस ले लिया गया जिसमें सरकार ने जनप्रतिनिधियों को निजी वाहन पर नेम प्लेट लगाने की छूट प्रदान करने की बात कही थी। बता दें, अदालत का कहना था कि जब सरकार की ओर से जारी अधिसूचना में सिर्फ सरकारी वाहन पर ही नेम प्लेट या बोर्ड लगाने की छूट प्रदान की गई है, तो फिर निजी वाहन पर सांसद और विधायक कैसे नेम प्लेट लगा सकते हैं। ऐसे में राज्य सरकार की ओर से ऐसा शपथ पत्र कैसे दाखिल किया जा सकता है जिसमें अधिसूचना के विरुद्ध बात कही गई है। रांची और हजारीबाग के किसानों के बीच बांटे गए पोल्ट्री बर्ड व मशरूम स्पॉन। बायोटेक किसान हब परियोजना किसानों की आमदनी बढ़ाने का जरिया बन चुका है। बता दें, गत दिनों किसानों को जहां धान के साथ साथ मशरूम पालन की नई तकनीक की जानकारी दी गई, वहीं दूसरी ओर रांची और हजारीबाग के करीब 105 किसानों के बीच मशरूम का स्पॉन बांटा गया।
बता दें, गुरुवार को वैज्ञानिक तरीके से बैंकयार्ड पोल्ट्री बर्ड की देखभाल, पालन एवं प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन बायोटेक किसान हब परियोजना के तहत किया गया, जिसमें रांची व आसपास के जिलों के किसानों को बैंकयार्ड पोल्ट्री की जानकारी दी गई। कपड़ों पर जीएसटी बढ़ाने की घोषणा का विरोध। कोरोना काल से उबर रहे वस्त्र उद्योग को एक बार फिर से झटका लगने की संभावना व्यक्त की जा रही है। बता दें, विगत दिनों जीएसटी परिषद द्वारा वस्त्र और परिधान सामग्री पर जनवरी 2022 से जीएसटी में पाँच प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत वृद्धि की घोषणा की गई है। वस्त्र व्यापारी सरकार के इस निर्णय का विरोध कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि जीएसटी में बारह प्रतिशत तक की वृद्धि होने पर राजधानी रांची के वस्त्र बाजार के कारोबार पर 30 से 40 प्रतिशत तक का असर पड़ेगा, क्योंकि इससे धागे महंगे होंगे तो रेडीमेड वस्त्र भी महंगे होंगे। बता दें, बाजार में महंगाई के कारण मांग में भी गिरावट आएगी। झारखंड में कोरोना के पंद्रह नए केस मिले हैं, जबकि तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या निन्यानवे है। भारत में सतासी सौ उनचालीस नए केस मिले हैं, जबकि छियासी सौ छब्बीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख तीन हज़ार सत्तर है। झारखंड में कुल एक्टिव केस इस प्रकार है: रांची इक्कीस, पूर्वी सिंहभूम पच्चीस, हजारीबाग एक, बोकारो आठ, धनबाद सत्रह, रामगढ़ सात, पश्चिमी सिंहभूम छः, कोडरमा एक, पलामू जीरो, देवघर एक, गुमला नौ, गिरिडीह जीरो, लातेहार दो, खूंटी एक, सरायकेला खरसावां एक, सिमडेगा चार, गढ़वा तीन, लोहरदगा तीन, चतरा चार, गोड्डा एक, जामताड़ा चार, साहिबगंज एक, दुमका दो, पाकुड़ में चार मरीज एक्टिव हैं। झारखंड में फूड एवं फीड पॉलिसी लैप्स। झारखंड में फूड एवं फीड पॉलिसी 20 सितंबर 2020 को ही लैप्स हो गई है। इसके बाद भी न तो नीति को अवधि विस्तार दिया गया है और न ही नई नीति बनाई गई है। इधर नई पॉलिसी के अभाव में नए निवेशक भी आशंकित हैं कि यदि वे प्लांट लगाते हैं तो नीति का लाभ मिलेगा या नहीं। बता दें, झारखंड फूड प्रोसेसिंग पॉलिसी एवं झारखंड फीड प्रोसेसिंग पॉलिसी में प्रावधान किया गया था कि राज्य में फूड प्रोसेसिंग या फीड प्रोसेसिंग का प्लांट करने वाले के लिए 50 प्रतिशत तक सब्सिडी का प्रावधान किया गया था। निवेशकों को स्टाम्प ड्यूटी से लेकर कई करों में छूट का प्रावधान भी किया गया था। महंगी गाड़ी पर घूमेंगे झारखंड के मंत्रीगण। झारखंड के मंत्रियों को राज्य सरकार नई गाड़ी देगी। बता दें, मंत्रियों के लिए टोयोटा कंपनी के फॉर्च्यूनर गाड़ी की खरीदारी की जाएगी। मंत्रिमंडल समन्वय विभाग ग्यारह मंत्रियों को फॉर्च्यूनर देगा। इस पर लगभग तीन करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे।
बता दें, गाड़ियों की खरीदारी की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। दिसंबर में ही मंत्री नई फॉर्च्यूनर की सवारी करेंगे। मंत्रियों के अलावा राज्यपाल और मुख्यमंत्री के लिए भी नई गाड़ी खरीदी जाएगी। हालांकि गाड़ियों का मॉडल अब तक तय नहीं किया गया है, लेकिन यह तय है कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री के लिए खरीदी जाने वाली गाड़ियां सीडान सेगमेंट के ही होगी। गढ़वा के पशु कारोबारियों से गुमला में लूटपाट कर भाग रहे दस गिरफ्तार। गुमला पुलिस ने गढ़वा जिला के बकरी कारोबारियों से लूटपाट कर भाग रहे दस अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इन लोगों के पास से नक्सली वर्दी और हथियार मिले हैं। बता दें, लूटपाट की गाड़ी गाड़ी में लदी चौरासी बकरी व कुछ नगद राशि भी पुलिस ने बरामद की है। अभी सभी अपराधियों को रायडीह थाना में रखकर पूछताछ की जा रही है। पुलिस को शक है कि गिरफ्तार किए गए अपराधियों का संबंध नक्सलियों से है, इसलिए पुलिस इस मामले में गोपनीयता बरतते हुए अनुसंधान कर रही है। पश्चिमी सिंहभूम के सेरेगसिया के वीर शहीदों को सीएम हेमंत ने किया नमन। पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोटो प्रखंड स्थित सेरेगसिया के फुटबॉल मैदान में शुक्रवार को आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत बतौर मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सेरेगसिया के वीर शहीद पोटोहो के शहीद स्थल पर शहीदों को नमन व श्रद्धांजलि अर्पित कर की। साथ ही सेरेगसिया के वीर शहीद पोटोहो के वंशज के तेरह लोगों को सम्मानित भी किया। इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने कहा, सात करोड़ अठहत्तर लाख नब्बे हजार सात सौ तैंतालीस रुपये की लागत से सोलह योजनाओं का शिलान्यास किया। वहीं शिलापट का अनावरण कर एक करोड़ आठ लाख छियासी हजार तीन सौ तिहत्तर रुपये की लागत से निर्मित दो योजनाओं का लोकार्पण भी किया। मनरेगा में मजदूरों के भुगतान में भी आरक्षण। केंद्र सरकार की अति महत्वाकांक्षी योजना मनरेगा के तहत धनबाद जिले में काम कर रहे सामान्य एवं अति पिछड़ी जाति के मजदूरों के मजदूरी का भुगतान नहीं हो रहा है। बता दें, सिर्फ अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के मजदूरों का ही नियमित भुगतान हो रहा है। यहाँ मनरेगा में काम करने वाले एससी एसटी मजदूरों के मजदूरी मद में सात करोड़ रुपए से अधिक बकाया हो गया है। इससे मजदूरों की परेशानी बढ़ गई है। आपके अधिकार आपकी सरकार कार्यक्रम में रामगढ़ का आठवां स्थान। झारखंड के रामगढ़ जिले की तालाटांड़ पंचायत में शुक्रवार को आपके अधिकार आपकी सरकार आपके कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें नोडल पदाधिकारी के रूप में उद्योग सचिव पूजा सिंघल शरीक हुई। उन्होंने कहा कि 16 नवंबर 2021 से चल रहे आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत रामगढ़ जिले में अब तक इक्कीस हज़ार नौ सौ से ज़्यादा आवेदन प्राप्त हुए। प्राप्त हुए आवेदनों में से लगभग तेरह हज़ार आवेदन का निष्पादन हुआ है, जो कि अंठावन प्रतिशत से अधिक है और राज्य में आठवें नंबर पर है।
गुमला के लोग सेल्फी ग्रीन जोन का कर रहे विरोध। झारखंड के गुमला जिले में फुटपाथ दुकानदार सेल्फी ग्रीन जोन का विरोध कर रहे हैं। बता दें, सब्जी विक्रेताओं ने अपनी पीड़ा बयां करते हुए कहा कि सेल्फी ग्रीन जोन से उनके कमाने खाने का जरिया छिन जाएगा, उनकी हालत खस्ती हो जाएगी, यही उनकी रोजी रोटी का जरिया है। उनका आरोप है कि प्रशासन उन्हें दुकान लगाने से रोक रहा है, पहले उनकी दुकान की व्यवस्था की जाए, इसके बाद भी उनकी दुकान हटाई जाए। बता दें, झारखंड के गुमला शहर के फुटपाथ दुकानदारों ने सेल्फी ग्रीन जोन का विरोध किया है। बंधु तिर्की ने राज्यपाल को सौंपा सात सूत्री मांग पत्र। भारत स्काउट और गाइड के राज्य मुख्य आयुक्त सह मांडर विधायक बंधु तिर्की विभिन्न मांगों को लेकर राज्यपाल से मिले। इस दौरान उन्होंने सात सूत्री मांग पत्र राज्यपाल को सौंपा। बता दें, बंधु तिर्की के द्वारा सौंपे गए मांग पत्र में मुख्य संरक्षक की स्वीकृति देने, इंस्टॉलेशन समारोह की स्वीकृति देने, राज्य पुरस्कार प्रमाण पत्र का वितरण किए जाने, महाविद्यालयों में नामांकन में वेटेज दिए जाने, झारखंड उच्च न्यायालय के अंतरिम आदेश की अवमानना करने पर कार्रवाई, अनुदान नहीं मिलने से कार्यक्रम आयोजन एवं कर्मियों के वेतन भुगतान से परेशानी को दूर करने की मांग की गई है। झारखंड में कोयला की अवैध ढुलाई पर जांच की बात उठाई। झारखंड में खनिज की अवैध ढुलाई को लेकर आरोप प्रत्यारोप तेज हो सकता है। बता दें, खनन में हो रही अनियमितता को लेकर मुखर रहे विधायक सरजू राय ने इस बार आम्रपाली के सीसीएल खदान से हो रही अवैध कोयला ढुलाई की जांच की मांग उठाई है। उन्होंने केंद्रीय जांच ब्यूरो और राज्य सरकार से कहा है कि इस बात की जांच कराए कि बीते दो सालों में शिवपुर साइडिंग से कितना अवैध कोयला की ढुलाई हुई है। दिव्यांगों को सहयोग, सम्मान व अधिकार देने की जरूरत, राज्यपाल। विश्व निःशक्तता दिवस पर विद्या वेलफेयर सोसाइटी की ओर से दिव्यांगों के लिए पहली बार मिस इंडिया और मिस्टर इंडिया का सेमीफाइनल प्रतियोगिता किया जा रहा है। बता दें, संस्था सार्थक की ओर से खेलगांव में आयोजित इस कार्यक्रम में दिव्यांग युवा और बच्चों को अपनी अंदर छिपी प्रतिभा दिखाने का मौका मिला। इस मौके पर मुख्य अतिथि राज्यपाल रमेश बैस मौजूद होकर दिव्यांगों का उत्साह बढ़ाया। उन्होंने कहा कि दिव्यांगता कभी भी विकास में बाधक नहीं बना है, लक्ष्य साधते हुए हर मुकाम हासिल किया जा सकता है। दिव्यांगों को सहयोग, सम्मान, अधिकार देने की जरूरत है।
चतरा में ओमिक्रोन की संभावनाओं को लेकर सतर्क। कोरोना का अब तक का सबसे अधिक म्यूटेशन वाला वेरिएंट ओमिक्रोन की संभावित खतरे को देखते हुए चतरा जिला प्रशासन ने सतर्कता के उपाय शुरू कर दिया है। बता दें, चतरा उपायुक्त अंजलि यादव इस बाबत कई दिशा निर्देश जारी की है। साथ ही साथ जिला नियंत्रण कक्ष को एक बार फिर से सक्रिय कर दिया गया है। नियंत्रण कक्ष में 24 घंटे अधिकारियों और कर्मियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। पुलिस ने रेलवे के ठेकेदारों को दिलाया भरोसा। उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India की धमकी के बाद रेलवे के ठेकेदारों ने दहशत में काम बंद कर दिया है। रेलवे की बंद पड़ी परियोजनाओं को चालू कराने को लेकर झारखंड पुलिस मुख्यालय गंभीर है। बता दें, पीएलएफआई के खौफ से ठेकेदार ने बंद किया काम। खबर पर संज्ञान लेते हुए पुलिस मुख्यालय ने रेलवे की परियोजनाओं पर काम कर रहे ठेकेदारों की एक बैठक बुलाई और उनकी समस्याओं को जाना। पुलिस मुख्यालय ने उन्हें भरोसा दिलाया कि रेलवे परियोजनाओं के निर्माण में नक्सली उग्रवादी बाधक नहीं बनेंगे। ठेकेदारों को पर्याप्त सुरक्षा दी जाएगी ताकि परियोजनाएं ससमय पूरा हो सके। परमवीर चक्र विजेता शहीद अल्बर्ट एक्का को राज्यपाल और सीएम ने दी श्रद्धांजलि। राज्यपाल रमेश बैस एवं मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शुक्रवार को परमवीर चक्र विजेता शहीद अल्बर्ट एक्का की पुण्यतिथि के मौके पर महात्मा गांधी मार्ग रांची स्थित उनकी प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर उन्हें नमन किया। 29 दिसंबर से शुरू होगा पोषण अभियान। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन अपनी सरकार गठन के दो वर्ष पूरा होने पर 29 दिसंबर को राज्य में कुपोषण के खिलाफ हजार दिन का पोषण अभियान शुरू करेंगे ताकि कुपोषण के कलंक को धोया जा सके। बता दें, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार की तुलना में पाँच की रिपोर्ट में झारखंड की स्थिति बेहतर हुई है। अब राज्य में पाँच वर्षों तक के बच्चों में बाईस पॉइंट चार प्रतिशत दुर्बल हैं। वहीं कम वजन के बच्चे उनचालीस पॉइंट चार फीसदी हैं। वहीं उनचालीस पॉइंट छः फीसदी अविकसित या छोटे कद के बच्चे हैं। दूसरी ओर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे चार के अनुसार झारखंड के बयालीस पॉइंट नौ प्रतिशत बच्चे कुपोषित थे। एनीमिया से झारखंड के उनहत्तर प्रतिशत बच्चे और पैंसठ प्रतिशत महिलाएं प्रभावित थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें अपना फीडबैक।